तो आई यह से लेक्षर में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं टॉर्क इसकल टू आई अल्फा ठीक है ताउ इसकल टू आई अल्फा पर कोश्चन ठीक है प्रॉब्लम्स कुछ सॉल्व करेंगे ताकि आपको समझ में आ जाए कि तो आई यह दिखते हैं सिंपल कोश्चन से स्टार्ट करते हैं यहाँ पे आपको एक रॉड दिख रहा होगा जैसे यहाँ पे यह रॉड है जो एल लेंथ का है और मास एम है है clear है और किसी एक एंड पे हिंज है ठीक है अब वर्टिकल यह जी है यानि यह डॉड ऐसे गिरेगा ठीक है इसके अब रोटेट करेगा तो ऐसे, ऐसे, ठेक है, तो यह ऐसे गिरेगा तो यह एसे फॉलवगा. इस instant पर जब यह होरजोन्ट्टम है, ग्राउंड ऐसे है, नीचे ग्राउंड है, जी नीचे, ग्रैविटी नीचे लगा हुए, जब इस होरजेंटल पोजिशन से इसको रिलीस करेंगे, तो उस इंस्टेंट पे हम लोग को क्या बताना है, क्या बताना है, एंगुलर एक्सलिशन एंड रियक्शन फोर्स बैदे हि हिंज है, वह इस इंस्टेंट पे जिस समय हम होर्जेंटल पोजिशन पर रिलीस कर रहें, उस इंस्टेंट पे आपको एंग्लर एक्सलिशन उस हिंज के बाउट, इसके बाउट अगर यह अलफा है, ऐसे रोटेट हो रहा है तो अलफा, और यह हिंज कितना फोर्स लगा र चोड़ने वाले हैं, उस इंस्टेंट पे इसका अल्फा बताना है हमको, एंग्लर एक्सलिशन छोड़ने छोड़ने वाले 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 केस में, ठीक है, उस इंस्टेंट पे हमको क्या बताना है, एंग्लर एक्सलिशन और उसी इंस्टेंट पे हमको क्या बताना है, इसका कोई किसी direction reaction force होगा ठीक है जैसे अगर हम रॉट को देखे माली यहां पर हिंज है तो यह जिब गिर रहा होगा छोड़ेंगे रिलीस करेंगे तो किसी direction लगाएगा force उसको हम दो पार्ट में देख लेंगे इधर वाल माल लेंगे f और इधर वाल माल लेंगे f ठीक किसी दो परपेंटकुलर ड्रेक्शन में लिख लेंगे ठीक है वर्टकल ओला एफ माले और होट्जन्ट ओला यह माल लेंगे एंजने फोर्स लगा तो यह भी हमको निकालना है और क्या निकालना है अलफा आईए इसको सॉल्फ के पहले इसका फ्रीबार डाग्राम बनाते हैं रोड का जब आप फ्रीबार डाग्राम बना होगे तो सेंट्व मास बीच में बताया थे रोटेशनल मोशन क से लिए पढ़े हैं क्योंकि सेंट्व मास जब तक नहीं पढ़े तो उससे पहले तक जब भी हमको फ्रीबार डाग्राम बनाना पड़ता था तो चाहिए बॉड ऑब्जेक्ट या सिस्टम कितना भी बढ़ा हो हम उसको पॉइंट मास माल लेते थे पर सेंट्व मास पढ़ और यहां कोई 10 Newton का फोर्स लगा और इधर कोई 10 Newton काफोर्स लगा तो यह रोटेट करेगा ना रोट को ऐसे फिर ऐसे रूटार डोटेट होने लगिए ठेक रोटार आससे एंटीओ को फ्रेट होने लगे पर अगर इसको पॉइंट मास बना दो गए तो इधर से 10 Newton अधर से 10 यहां नीविटन इधर से 10। sought to 0 पीने रहे जब तक आप इसको बड़ा नहीं दिखाऊगे तब समय महीं आएगा जब तक आप इसको बड़ा नहीं को लिएrisk से थाट यह मोगें पूरा बनाना पड़ता है पिल्एक देखा क् तब वोटिकल एफ़ाई है ठीक है वोटिकल एफ़ाई है और जेन्टल एफएक्स है और कौन सा फोर्स है एक हिंज लगा दिया और कौन सा फोर्स है ग्रेविटी ग्रेविटी किस पर लगेगा मास्पे मास्का है सेंटर पर सेंटर मास्पे तो डाउनोड एमजी यह दो फोर्स ल क्यान करते हो तो आपको ध्यान देना है कुछ सच नहीं हिंज कि बॉट ही हमेशा है निये हुए हkeeping हो तो अगGroup कुग बंद करके यहाद हम ये इंज तो म कम आसे निदे ने जैन डेन हें पीडोत हो्ं क्लैम्ड हो तो आप हमीशा क्लैम्ड पीणों या हिंज वाले पॉइंट को के ये बॉट टॉक लेंगे इस पॉइंट के बाउट लेंगे तो यही से पास कर जीरो टॉक एसका टॉक लें एसका मिल गारें इम जी का खुलीए अम जी को पास कर कWeb यह आसे हैं ऐसे लिए फालें इम जी करनी का लांड हम लोग को एम जी है ठीक इसके वरी कामर आर इस सब्सक्रक्स की टॉक्पनलें रही जुट लगा है ईसका मिलेगा डोनों की बीछ बीच नियानाट र्फ तो mg का टॉक देखिए तो mg टॉक लगा है तो कितना है यह ऐसे रॉड था आर की वहलों यहां से यहां मिट तक तो यहां से यहां तक डिस्टेंस के हो जागा लगा टू ठीक है तो mg force mg r l by 2 और दोनों के बीच का एंगल यहां इन्टी नेट टॉक इसके बाउट आई अलफा इसके बाउट मुमेंट ओफिनर से क्या होगा वन एंड के बाउट ml स्कॉर बए थ्री वन यह ऐसे है परपेंट्ट कुलर तो दे रॉड एकसे से पास कर रहा है एक एंड से और परपेंट्ट कुलर दो रॉड तो क्यों तो नेट टॉक इसकल टू आर्फ नॉट इसकल तो आई अलफा जैसे अफ इसकल दो में तो नेट टॉक इसकल दो आयलफा फर्म लोप चुक गई है ठीक जब मुमेंट ओफिनर से जैई से डराइफ के थे हम लोग तो आई आई इसके बाउट क्यों गया एम इसक्वर बैट त्री जी बाई टूल पॉफेक्ट है तो अलफा निकला है हमारा अब क्या निकालना है एफ आफ आई एफ एफ एक्स क्लेर नहीं है इसके बाउट टॉक लिए खाली एम जी का टॉक मिला ठेक है तो एम जी एल बाई टू साइन नेंटी एमल स्कॉर बैट त्री आई अलफा आई वैलू वन एंड के बाउट है रॉट का क्यों रॉट है तो रॉट कमूं टेफिनर से वन इंड के बाउट का होता है एमल स्कॉर बैट 3 एमल स्कॉर बैट 3 इंटू अलफा टेल फाक वैलू ट्री जी बाई टू एल अब हमको निकालना है एफ एक्स तो धियान है आगते है इस के आख सबगारट हो रहा है इसके बाउट हो रहा है तो यह सेंंटर में तो नीचे अरम फोर्स को एक्वेट करें वर्टिक्ल तो वर्टिकल फोर्स Mg नीचे नीचे गिर रहा है एक तरस नीचे से स्लाइड दो तो नीचे गिरा तो Mg dominating Mg minus Fy इसकल दो mass into accession वर्टिकल मोशन देखें तो Mg minus Fy इसकल दो mass into accession कौनस accession? accession center of mass तो center of mass का accession क्या होगा? तो यहां से यह alpha है कितने distance पे? L by 2 तो यहां का tangential accession क्या होजागा? alpha L by 2 ठीक है ऐसे है यह alpha हम को किसका निकालना? accession center of mass का तो यह कितना distance L by 2 तो यहां का क्या होजागा? alpha into L by 2 यही क्या होगा? accession center of mass clear है? कोई दिक्कत? ठीक है तो यहां नीचे Mg ऊपर Fy तो Mg minus Fy is a cash 2 mg minus Fy is equal to m a center of mass ठीक है तो Fy value mg minus m a center of mass alpha L by 2 हो जाएगा? ठीक है? alpha L by 2 की value रख दीजे ठीक तो alpha L by 2 की value alpha की value रख देगा? 3G by 2 L by 2 तो 3 mg by 4 तो Fy value mg minus 3 mg by 4 ठीक तो N e mg by 4 ठीक है? तो Fy value mg by 4 आगे Fx अगर हम देखते है है तो horizontal में देखिए कोई motion है horizontal कोई motion यह रहा है जो भी motion है vertical तो horizontal access in 0 है तो net force in horizontal action है is equal to m a submission of सारे Fx is equal to m a तो सारे तो है नहीं एक ही है तो देखिए तो net force m a और access in horizontal में क्या है? 0 तो submission of Fx 0 एक ही Fx है तो 0 हो जाएगा ठीक है तो Fx क्या हो जाएगा आपका? 0 तो Fy निकल गया Fx निकल गया alpha निकल गया clear है कोई दिक्कत जब भी आपको अगर clamp हो तो आप clamp के about it torque लिजेगा त्यांद दिएगा तो center mask का निकाल के आप कर सकतो clear है कोई दिक्कत ठीक तो अभी इस lecture को नहीं रोकते हैं बाकि आगे हम लोग next lecture देखेंगे एक type का और question अगले level का देखेंगे ठीक थ्वास और उसमें toughness बढ़ाएंगे और फिर उसको देखेंगे तब तक के लिए stay connected thank you